होड़ो श्टुडेंट्स गूढूर्निक मैं आपकी संसक्रिट इचर लिधी गुप्ता आपकी कख्षा सप्तम विशै संस्क्रिट दस्ज़का पाट छे नगा दिराज हिमालिय नग यानि परवत और अदिराज यानि राजा हिमाल्य परवतों का राजा हिमाल्या, अधिराज माने स्वामी, परवतों का स्वामी हिमाल्या, हिमाल्या को क्या कहा है, परवतों का राजा कहा गया है, अब इसमें देखें, देखें, हिमाल्या नाम परवत है, भारत देश से उत्तर दिशायाम इस्तित है, हिमाल्या नाम का परवत उत्तर दिशा में हिस्तित है जो ही हमारा हिमाल्य है वो भारत देश के कहां उत्तर दिशा में इस्तित है यानी खड़ा हुआ है अस्य शिखर भागा सदेव हिम आच्छा दिता संती इसकी शिखर भागा यानी चोटियां जो हमेशा हिम आच्छा दिता यानी बर्व से ढकी हुई हैं अतेव से हिमस्य आल्य अर्थात हिमाल्य कत्यते इसलिए वह हिमस्य आल्य यानि बर्फ का घर आल्य मने गर बर्फ का घर अर्थात हिमाल्य कहा जाता है से विश्वस्य समस्तेशु परवतेशु उन्नतमे अस्ती यह विश्व के वह विश्व के समस्त परवतों में सबसे उचा है कौन सा हमारा हिमाल्य अतेव से नगादी राज इत्यपी ग्यायते इसलिए वह परवतों का राजा इस नाम से भी जाना जाता है नगादी राज ठीके हिमाल्याद बहुत संख्या का नद्य निस्षरंती हिमाल्या से अनेक संख्या में नद्या निकलती है बहुत सारी नद्या निकलती है भारतस्य भूभागम चैसिंचन्ती और भारत के भूभाग को सीचती है भूभाग यानि जो जमीन का भाग है उनको सीचती है जैसे गंगा, यमना, शत्रदू, विपाशा, एरावती, चंद्रभागा, वितस्तता, प्रवते यानि जैसे हमारी गंगा है यमुना है और शत्रदू यानि हमारी जो शत्रदू है विपाशा शत्रदू हमारी शत्लूज और विपाशा हमारी व्यास नदी इरावती और चंद्रभागा यानि हमारी चनाव नदी और वितस्तता वितस्ता हमारी जेलम नदी जेलम नदी आदी ये सारी नदिया जो है वो क्या करती है हमारे भू भाग को भारत के भू भाग को सीचनी है एतासाम नदीनाम वारी भारतस्य भू सिंचने महत कार्यम करोती इन नदियों का जल भारत के भू सिंचने यानि भूमी भाग को सीचने काम बहुत बड़ा कार्य करती है अते भारत भूमव बहुनी अन्नानी फलानी चे उद्भवन्ती इसलिए भारत भूमी पर बहुत से अन्न और पल उत्पन होते हैं हिमाल्य भारत से रक्षक है अस्ती हिमाल्य भारत का रक्षक है रक्षक यानी रक्षा करने वाला है हिमाल्य से हिमेन आच्छा दितानी उन्नतानी शिखरानी उत्तर दिशायाम शत्रुभ्य भारताम रक्षनती हिमाल्य का हिम से यानि बर्ग से ढखे हुए उचे शिखर उत्तर दिशा में शत्रों से भारत की रक्षा करते हैं क्योंकि हमारा हिमाल्या है वह उत्तर दिशा में इस सित है तो वह हमारा जो उसके जो आपके बर्व से ढखे हुए जो उचे-उचे चोटिया है वह उत्तर दिशा में शत्रों से भारत की रक्षा करते हैं आयाम भर्वत भारत देश अस्य मनी मुकुट इव विद्यते यह परवत भारत देश की मनी मुकुट के समान है क्योंकि इसमें आपके बर्व से ढखे रहती है ना तो वह चमकती रहती है तो वह मनी के समान ऐसा लगता है कि हमारे जो भारत माता है हमारे भारत देश को भारत म तक आ गया तो उसको उस पर ये मणी मुकुट के समान शुजोबित होता है ये हिमाल्य अमारा अस्य उत्चंग देशे विविधा विटप वरा लता ओशदे व्रक्षा धात्वे फल पोश्प मूलादे प्राप्यंते इसकी गोध में किसकी इस हिमाल्य की हिमाल्य की गोध में अनेक प्रकार के विटप वरा यानि व्रक्ष लता ओशदी यानि दवाईया व्रक्ष और धातू धात्वे जैसे हमारी मैटल होती हैं जितनी वी तरीके की धात्वे वो सब हुआ पर पाई जाती हैं फल फूल जड़ आधी प्राप्त होती हैं ये तु अत्यंतो उप्योग लोगों पर महान उकार करती हैं अत्रे निवसंत अनेक वन्य पश्वय अपी मानवों उप्योगिने वरतनते यहां रहते होई अनेक वन्य पश्वय यानि जो वन के पशु हैं वन के जो पशु आधि मिराते महाँ पर वह भी मनश्य च McDi के लिए उप्योगी है अत्से परवत्चस्य उत्संगे अनेक आनी सुरम्य स्थानानी वर्तनते इस परवत की गोध में उत्संगे माने गोध में अनेक सुरम्य स्थानानी यानी सुन्दर स्थान है अत्र प्राकरतिकी शोभा अतीवीर सराजनते यहां प्राकरतिकी शोभा बहुत सुन्दर है जो हमारी प्राकरतिक शोभा है जो नैचुरल ब्यूटी है वो बहुत ही सुन०र है शिमला, नैनिताल, मसूरी, दार्जिलिंग, प्रबृतिवी नगराणी अज्से उपत्य कायाम एव अविस्तिता संती शिमला, नैनिताल, मसूरी और दार्जिलिंग ये जैसे अनेक नगर इसकी तलहटी उपत्य कायाम बने तलहटी में ही इस्तित है यत्र धनीका जनाहा ग्रीश्मात परित्राणाय स्वास्थ लाभाय मनोरंजनाय चैगच्चनती यहां धनीक लोग जो धन्वान व्यक्ति हैं वो गर्मी से परित्राणाय यानि दुखी और स्वास्थ लाभ के लिए और मनोरंजन के लिए जाते हैं हिमाल्यस से दर्शनेशू, स्थानेशू, काश्मीरम प्रमुकम वर्दते। हिमाल्य के देखने योगे स्थानों में कश्मीर प्रमुक है। कभी काश्मीर को स्वर्ग के समान कहते हैं। भारत देश का शाषन हिमाल्य की रक्षा के लिए तत्पर है तो हम सब को भी वयम प्राणे ना अपी हिमाल्य से रक्षनम करिश्या में तो हम भी प्राणों से भी अधिक हिमाल्य की रक्षा करेंगे तो यह हमारा आपका हिमाल्य नगा दिराज हिमाल्य यह आपका लैसन में ने पढ़ाया है अब आप इसके शब्दर्थ और कटीन शब्दर्थ जो हैं वो आप लर्न करेंगे और लिखेंगे Thank you, have a nice day